नमश्कार दोस्तो वेलकम टू स्टडी आई क्यों दोस्तो हमारी ये जो सीरीज चल रही है मेंज हंडर्ड सीरीज इसमें हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं एथिक्स की कुछ क्लासिज जहां हमारी कोशिश है कि जो इंपॉर्टन टॉपिक्स हैं जो की मेंज में हम एक्सपेक इस सीरीज से होने वाला है क्योंकि हमारी इस सीरीज में कोशिश है कि आपको जो कंसेप्स हैं वो हम यहाँ पर इस तरह से समझाएं कि बहुत ही इसली आपको वो कंसेप्स समझ आ जाएं और आपके साथ वो कंसेप्स समेशा रहें चलिए तो आज की अपनी सीरीज में हम न बात करने वाले ओल्रेट सो आई वेलकम ओल जो भी यहां पर हमारे साथ जोड़ चुके हैं उन सब का मैं स्वागत करता हूँ इस सीरीज में कल भी हमने जो टॉपिक किया था वो था एटिटूड और मुझे अपको एटिटूड का वो तापिक था वो समझ आया होगा मुझो ये भी उमीद है कि जो attitude का topic था वो सिरफ exam के लिए ही नहीं बलकि हम अपनी everyday life में भी उस topic को जो है समझ कर और इस्तेमाल करने की कोशिश करेंगे एक चीज मैं आपको बता दूँ दोस्तों कि ये दो topic खास करके मुझे बहुत मेरे personal favorites है एक तो है attitude और दूसरा है emotional intelligence ये दोनों ऐसे topics हैं जो हमारी जो day-to-day life में अगर हम इस day-to-day life में इन topics की उपर गौर करके लिट्रेट हो जाएं तो ये ऐसे topics हैं जो आपके interpersonal relations को भी काफी जादा जो है बहतर बना देंगे लोगों का आपके साथ जो interaction है वो और जबूत और बहतर हो जाएगा और आप अच्छे तरीके से अपनी life को जो है everyday life को जी सकते हो तो ये दो topics मेरे personal favorites है एक तो है attitude और दूस में में ethics के paper में वो किस तरह से हमें approach रखने चाहिए दो चार जो है बाते हैं आज उसके बारे में भी करेंगे एक case study भी हम यहां पर जो है solve करेंगे और रही तो यह हमारा आज का agenda रहेगा जो कि मुझे मैंने आपको अबी बताया ठीक है तो शुरुआत करते हैं अच्छा एक बात और वो सभी स्टुडेंट्स जो की यूपी एसी एस्पिरेंट्स है और जो चाहते हैं अपनी इस जर्नी को और बहतर बनाना study IQ के इस foundation course को बैच को जोईन कर सकते हैं सुबह 8 बजे का बैच है 11 जुलाई से यह जो बैच है वो शुरू हो रहा है सुबह 8 बजे की इ गैमिंगे सो अर्ली मोर्निंग क्लास इस रखी गई है और इसमें सभी फीचर्स जैसे की आपको मेंटॉर्शिप प्रवाइड कराई जा रही है एक साइस और रिटायर आइस ऑफिसर जो है मिस्टर सुवरूप उन से भी आपको यहां पर जो है मेंटॉर्शिप प्रवाइड कराई जा रही है तो बहुत ही बढ़िया कोर्स है और रेट सो आप चांद लाइव का यह कोड लगा कर इसका बैफिर उठाई है और अठार हजार हजार नोसो नियाने में रुपय में इस को सकते हैं चले जैसे की मैंने आपको कहा कि आच का जो हमारा टॉपिक है वो है Emotional Intelligence लिए गृट इंग गृविनिंग ऌल डू की जोबी वहां पर जोट요ट रहा है जो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है emotional intelligence जो है वो होनी चाहिए अब कैसे questions आए हैं वो भी एक बार देख लेते हैं यहां पर हम सब देखते हैं कि यह questions जो है 2020 और 2019 के ही मैं question paper से उठा कर लाया हूँ 2020 में आप से पूछा गया था what are the main components of emotional intelligence can they be learnt और discuss करना था इसको आपको 150 words में यह 10 marks का question आपका यह आया है 2020 में फिर 2019 की अगर हम बात करें तो emotional intelligence is the ability to make your emotions work for you instead of against you do you agree with this view discuss here 150 words का अगें यह एक topic आया एक question आया जो कि 10 marks का topic है all right so इस तरह है कि questions तो यह section A में आते हैं हम सब जानते हैं कि हमारा जो ethics का paper है उसमें दो sections होते हैं section A और section B all right so section A के यह कुछ questions है जो direct questions आप देख रहे हो जो की emotional intelligence से उठकर आगए all right so yes scoring and easy subject कौन साइसर मेरे हिसाब से तुशार जी यह ethics से better scoring subject कोई नहीं है अगर आपकी ethics पे hold हो शुरू से all right हम गलती यह करते हैं कि हम ethics को बाद के लिए छोड़ देते हैं all right आप कोई भी पेपर उठागे देखें जो टॉपर्स रहते हैं उनके maximum marks कितने होते हैं 100 के आसपास revolve करते हैं 105 जी एस वन टू अगर 3 की बात करें तो जी एस 123 में 100 100 205 या फिर 98 कुछ इसी रेंज में रिवाल करते हैं लेकिन जब बात करते हैं ethics की तो आप यहाँ पर 132 लेकर 150 तक जो है आराम से इसमें स्कोर्स कर सकते हो और राइट गुरिंग अंजली गुर्ट गुरिंग यह एक काफी अच्छा स्कोरिंग सब्जेक्ट एयर और रइट विसमें आपको एफर्ट सुट करने चाहिए ठीक है अच्छा एक के स्टडी है यह हमारी यह आज हम डिसकस करेंगे और रइट तो यह के स्टडी को भी आप देख लिजे यह के स्टडी हम जो है डिसकस करके हम देखेंगे और रइट सो यह के स्टडी है क्या वो थोड़ा सा देख लिते है किता जी एक बहुत बड़ा कॉर्परेट हुसा इसको पहले इंग्लिश में पढ़ लेते है फिर इंगलिश हिंदी में और रइट सो अ बिक कॉर्परेट हाउस इंगेज़ इन मैनुफेक्ट इस एक बहुत बड़ा कॉर्परेट हाउस है वो कुछ अ प्रोड़क्शन की एक यूनिट लगाना चाहता है क्यूंकि वो यूनिट जोए काफी पॉलूशन फैल आएगी इसलिए बाकी सबी स्टेट सेट ने मना कर दिया लेकिन एक स्टेट गोर्मेंट ने इसे अलाउ कर अब कैता है की यूनिट वा सेटब टन यह गो दस साल हो गई इस उनिट को लगे हुए और वास इन फुल स्विंट तिल रिसेंट वालूशन प्रोलूशन जा चाहति इस थी ने शाल हो गया है इस एस ने इस बार्मीन बात थे इस जाएंस और आप जोशन जाइशन रेकि व हुए as a result क्या हुआ बहुत सारा pollution हो गया जो animals थे healthy लोगों की और जो plant से सभी effect हो रहे है negatively effect हो रहे है all right इसी वजह से लोगों ने क्या किया agitation शुरू कर दिया in recent agitation thousands of people took part creating a law and order problem necessity in this turn police action ऐसे में क्या हुआ कि एक और group जो effect हुआ था क्यूंकि उनकी employment चली गए क्योंकि पुलिस ने क्या किया पुलिस ने इस इस स्टेट government ने क्या किया इस factory को close कर दिया क्योंकि बहुत ज़्यादा pollution हो रहा था लोग यहां पर जो है agitation कर रहे थे इस लिए state government ने जो फैसला लिया वो यह कि हम इस plant को close कर रहे अब हुआ क्या अब वो लोग जो इस plant में काम कर रहे थे उनकी employment चली गए as a result वो लोग भी नराज हो गए all right so the closure of the factory resulted in the unemployment of not only those who are working in the factory but also those who are working in the ancillary units it was also badly affected the industries which dependent on the chemical manufactured by it AC situation में आपको आपके जो senior officer है उन्होंने power दी कि भई आप इस पूरे मसले को सुल्टाओ इस पूरे मसले को आप जो है handle करो अब आपको यहां पर देखना है कि क्या करना है all right situation I believe कि clear होगी होगी हिंदी वालों के लिए भी मैं आपको हिंदी में दिखा देता हूं यह situation बहुत ही clear हो जानी चाहिए situation इतनी थी कि भाई government ने एक chemical plant लगाने की permission दी chemical plant लग भी गया ultimately क्या हुआ कि जब वो chemical plant को चलते हुए 10 साल हो गए तो उससे environment में भी pollution हुआ लोगों को भी दिक्कते आई health की और crop भी यहां पर damage होता है इसलिए agitation हुए government ने वो plant बंद करने का decision ले लिया ultimately क्या हुआ कि जो लोग chemical factory में काम कर रहे थे वो unemployed हो गए और industrial growth रुक जाती है यह सारे issues अब यहां पर आपको handle करने अब आप ऐसी situation में क्या decision लोगे क्यों decision लोगे यह question में 200 marks में आपने जो है answer लिखके आना है क्या आपकी answer writing approach रहेगी वो आपको यहां पर बताने और राइट एक तो यह एक तो यह question हो stor अब हमें हमें जब answer writing करनी होती है उस में क्या अप्रोच रखनी होती है वो थोड़ा सा हम यहां पर देख लेते हैं जब हम बात करते हैं तो सेक्शन A की section A की अगर हम बात करें तो उससमें जो हमें answer writing करनी होती है उसमें कुछ points का ध्यान रखना है पहले तो वो देख लेते हैं फिर section B यानि कि जो case study लिखते time जो उसका जो answer लिखते time हमें जो points का ध्यान रखना होता है फिर वो हम देखेंगे सबसे पहले तो एक चीज ये कि जब भी कोई answer लिख रहे हो उसमें जादा लंबे sentences का इस्तेमाल नहीं करना है कई बार हमें देखने को मिलता है कि हम answer लिखना शुरू करते हैं और एक answer जो है वो पूरे paragraph एक ही line जो है वो पूरे paragraph को भर देती है एक तो ये चीज को हमें अवाइड करना दूसरा ये की simple language लिखना है हमें flowery language या फिर बहुत ही tough words का इस्तेमाल नहीं करना है examiner जो है he is not looking for our you know English या हमारी Hindi के लिए वो नहीं देख रहे है कि इनकी language पर कितनी मजबूगत पकड़ है वो ये देख रहे है कि इनका solution क्या है इनकी सोच के हैं सो हमारी जो language होने चाहिए वो simple होने चाहिए हमारा जो answer होना चाहिए वो current context में होना चाहिए और राइट जैसे मान लिजिए कोई court आ गई उस court को आप current scenario से जोड़ कर दिखाओ अगर वो court को आप current scenario से जोड़ कर दिखा पा रहे हो तो ऐसे में आपको ज्यादा better number मिलेंगे अच्छा रिली रियल लाइफ आ जो examples है वो भी आप दे सकते हो जैसे कि यह Russia Ukraine का war हो रहा है उसका आप यहां पर example दे सकते हो आपकी personal life से आप इन answers में example दे सकते हो value mapping of the great leaders जो great leaders है जैसे कि महात्मा गांधी हो गए डॉक्टर भी रंबेट कर हो गए या फिर हम बात करें नेलसन करें तो उनकी दो या तीन वैल्यूस आप मुझे बताओ जिसमें वह विश्वास रखते थे महात्मा गांधी की अगर हम तीन प्रॉमिनेंट वैल्यूस की बात करें तो वह आप मुझे बताओ की कौन सी ऐसी वैल्यूस थी जिसमें महात्मा गांधी विश्वास रखते थे फटाफट से मुझे टाइप करके बताइए महात्मा गांधी की अगर हम बात करें तो और फिर महात्मा गांधी की अलवा आप डॉक्टर बीर अमेट करकी भी बात कर सकते हैं महात्मा गांधी की अगर हम वैल्यूस की बात करें वो आप मुझे बताओ एक तो हो गया अहिमसा और एक और वैल्यू थी महात्मा गांधी की आप अपनी दिवार पर जो है चाट लगा लो उसमें आप हर लीडर लेट से पांच लीडर आपने अपनी लाइफ में चुल निये विवेक अनंद हो गए स्वामी विवेक अनंद के साथ हो गए महात्मा गांधी और जो भी आपको लीडर चुनने जैसे की और लेट से भगत सिंग को आपने चुन लिया तो अब सरदार भगत सिंग की जो अगर हम वैल्यूस की बात करें तो करेज डिटर्मीनेशन इस तरह की वैल्यूस आप वहा अगरारित कर सके जब हम बात करते हैं पर राफ कंशन बिकी यानिकि केस स्ट्डी इस की तो ये थोड़ा सा स्पैसिफिक हो जाता है यहां एक स्ट्रक्चिर आप फो लो कर सकते हो ऑलरीट हाँ से किलरिजम हो गया अगर हम बात करें कैस ट्रडीज की तो यहाँ आप एक प् सबसे पहले तो आपको क्या करना है सबसे पहले जो भी के स्टेक होल्डर्स को आइटिफाई करना और उससे भी पहले आप जब आंसर लिखना शुरू करते हो लेट से आपको 200 words में कोई case study लिखनी है उसका answer लिखना है उस 200 word में आप सबसे पहले you will briefly capture the subject matter of the case study subject matter क्या है case study का उसे आप capture करोगे for example आजी की अगर हम case study की बात करें आज की हमारी जो case study है क्या है इसमें subject matter क्या है इसमें आपको यहां पर बताना है कि भाई आज की case study में subject matter क्या है can you please type it for me subject matter in the today's case study आज की अगर case study की बात करें तो उसमें क्या subject matter आपको दिखाई देरा और रहे तो वो case subject matter आपने लिखा जैसे की आज की case study का अगर subject matter जो मुझे समझा रहा वो यह कि भाई as an officer I have to tackle the situation in such a way कि environment degradation जो हो रही थी वो भी बचे जाए और जो unemployment की situation आ रही है जो industrialization खतम हो रही है वो भी ना हो तो यह मुझे यहाँ पर समझा रहा है so इससे मेरे जो examiner होगा और राइट इससे जो मेरा examiner होगा उससे पता चल जाएगा कि भाई इसका कहने का क्या यहाँ पर अभी प्राय है all right so मैंने यहाँ पर आपके लिए लिखा भी है all right यह sample है कि इसमें given situation में आपको बताया आपने बताया कि भाई आज का जो हमारा case study है उसका subject matter क्या आपको समझा रहा है all right so पहले तो आपने क्या करना है जो भी case study आएगी उसमें आपने subject matter लिखा अब subject matter के बाद आपका जो answer writing रहेगा subject matter आपने 2-3 आइन में जब लिख दिया उसके बाद आप एक list बनाओगे stakeholders की उस case study में जितने भी stakeholders हैं जितने भी लोग हैं जिनके हितों को असर या effect हो रहा है उन सब की case study में list बनाओगे उसमें आप human beings को भी रखोगे उसमें environment को भी रखोगे उसमें government organizations को भी रखोगे उसमें आप private organizations को भी रखोगे और राइट हां उसके बाद आप यहां पर जो है ethical dilemmas पर यह जो आप यहां पर लिख रहोना environmental ethics जैसे अभी यहां पर नायन ने लिखा और नहीं नहीं ओके थैंक यू नहीं सो जैसे अभी यहां पर दिनेश ने लिखा environmental ethics और अभी यह ethical dilemmas में आगा environmental ethics versus employment तो यह क्या हो गया ethical dilemma हो गया और इस तरह से आप ethical issues लिखोगे health issue pertaining to while pertaining violence and unemployment जैसे अशीश ने यह लिखा कि health issue versus wine violence और तो यह जितने भी health यह ethical dilemmas है हम वो एनलिस्ट करेंगे उसके बाद हम देखेंगे कि as an officer मेरे पास क्या क्या options available है उस option के pros क्या है उसके कौन क्या है उसके बाद end में हम आएंगे कि भई सबसे best option मुझे क्या समझा रहा है उसके क्या positive points है और end कर दूंगा ठीक है तो इस तरह से यह एक structure रहता है जब भी कभी आप कोई case study का answer लिखते हो इसका अगर आप screenshot लेना चाहो तो इसका screenshot ले सकते आप इसका अगर आप screenshot लेना चाहिए तो आप चाहे तो इसका screenshot ले लिजिए ये structure को follow की जिए आपको अच्छे marks इसमें जो है case study में मिलें और रहाइट जो है अब जो है हम अभी case study का answer तो हम सबसे बाद में discuss करेंगे लेकिन अब जो है हम आज का जो हमारा topic है that is emotional intelligence all right so emotional intelligence का जो हमरा topic ethics का वह हम देखने वाले है emotional intelligence इसमें आपको concept and their utilities and application in administration and governance ये पढ़ना है भावनात्मक समझ ये आपका topic लिखा गया है भावनात्मक समझ अब धारनाए तथा प्रशासन और शासन व्यवस्था में उनके उपयोग और प्रयोग ये आपका topic है that is emotional intelligence जो कि आपको आज पढ़ना है और अभी emotional intelligence ये जो फोड़ो भी आप देख रहे हो यह यहां पर यह क्या हो रहा है ये एक emotionally intelligent व्यक्ती अपने emotions को control कर रहा है और रही तो that is what it is happening sir can you tell the pattern of answer writing आशीश आज की class के end में हम answer writing करने वाले आज की class के end में जो हमने अभी case study पड़ी है उसका answer में आपको proper जो होना चाहिए वह आपके साथ discuss करूँगा हम वही answer writing करेंगे all right got it चली आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं so emotions की अगर हम बात करें सबसे पहले जो emotions या जो हमारी भावनाएं होती है ये क्या होती है emotion is not a tangible thing ये कोई ऐसी वस्तु नहीं है जिसे हम देख सकते हैं but this is the state of mind ये मेरी मनोस्थिती है मुझे खुशी हो रही है तब भी मेरे मन की स्थिती है मुझे गुसा आ रहा है तब भी मेरे मन की स्थिती है मुझे रोना आ रहा है मैं उदास हूं तब भी मेरी मनोस्थिती है so emotions होते क्या है दरसल these are our subjective state of mind emotions can be reaction to the internal stimuli or an event that occurs in our environment so मेरी मनोस्थिती एक ऐसी मनोस्थिती है जो कि या तो मेरे भीतर से होने वाले stimuli का एक reaction होगा या फिर बाहर से हो रहे events का एक reaction होगा मुझे किसी ने यहाँ पर praise कर दिया I will be happy अगर मुझे किसी ने यहाँ पर गलत बोल दिया तो maybe I will become sad अगर मुझे यहाँ पर किसी ने कहा कि भई आप बहुत अच्छे दिखते हो तो मैं क्या होगा है इस तरह से emotions क्या होते हैं यह हमारी state of mind है हमारी state हमारी मनोस्थिती है इसी को हम क्या बोल देते हैं emotions और अब emotions होते कितने प्रकार के तो देखे there is no limit there is no limit कई सारे ऐसे scholars हैं जो कहते हैं जी thousands of emotions are there हजारों emotion या हजारों भावनाएं होती है है सर एथिकल वैल्यू इंपोर्टेंट है answer में बिलकुल अनिक इथिकल वैल्यूस तो डेफिनिटली अंसर में इंपोर्टेंट है और इट सो लेकिन हमारे अगर हम बात करें emotions की तो हमारे जो जो आर्ट इन कल्चर में जब हम पढ़ते हैं तो आर्ट इन कल्चर में हम देखते हैं न देर आर नाइन नव रसाज और रेट तो देर आर नव रसाज यानिकी नो इमोशन की हम बात करते हैं वन इज श्रिंगार देट इस लव दैन हासियरस देट इस लाफ्टर दैन सोरो करूना दैन रोदर एंगर दैन वीर रस यानिकी करेज फिर क्या हो गया बिभत्स डिस्गस्ट फिर आगया भयानक फियर एक और एमोशन और क्या है अदबुत वंडर एक और इमोशन और फिर शांतरस यानिकी पीस ये भी एक इमोशन ट्रैंक वैलिटी ये भी एक इमोशन है तो ये नव रसास की हम बात करते हैं पर बात सिरफ यहीं खतम नहीं हो जाती बात यहां तक खतम होती तो अलग थी इन इमोशन को हम जब इंटर मिक्स करते ह तब भी और नए-णई emotions बनते हैं इन emotions को जब आप intermix करते हूँ जैसे कि आपने यहाँ पर let's say happiness एक emotion है और रेट happiness को आपने courage के साथ अगर मिला दिया तो क्या हो जाएगा happiness को आप अगर courage के साथ मिला दोगे तो आप excited हो जाओ ऑल रेट इसी तरह से sadness एक emotion है अगर आप sad हो और इट sadness को let's say anger से मिला दोगे तो एक नया emotion create हो जाएगा all right so emotions जो है ये कई सारे होते हैं अब हमारे काम की बात हमारी emotional intelligence की अगर हम बात करें तो there are four components in emotional intelligence emotional intelligence basically अगर हम आसान भाशा में बात करें तो emotional intelligence का मतलब क्या है emotional intelligence का simple शब्दों में अगर हम बात करें तो सिरफ इतना सा मतलब है कि आप अपने emotions को समझ रहे हो और अपने emotions को समझने के बाद उन्हें manage कर पारे हो आप दूसरों के emotions को समझ रहे हो और दूसरों के emotions को समझने के बाद उन्हें manage कर पारे हो that is emotional intelligence so अगर हम simple words में बात करें तो emotional intelligence is nothing but the understanding and management of your own emotions and understanding and management of others emotions all right आप जानते हो कि भाई ये चीज़ मुझे trigger करती है इस चीज़ की वज़े से मुझे गुसा आता है आपने अपने emotion को समझ लिया उसके बाद वो चीज़ जो कि आपको ट्रिगर करके गुसा दिलाती है आप उससे बचोगे देट इस emotional intelligence okay emotion को अपने पर हावी ना हो उसके लिए क्या करना चाहिए वह सारी चीज़े आज हम discuss करने वाले है religion में क्या-क्या लिखा हुआ है कि आपकी उपर emotion हावी ना हो तो उसके लिए क्या करें और और किस तरह से हम emotional intelligence को सीख सकते हैं वो सब हम देखने वाले एक चीज़ याद रखना देरा टू ठिंक्स एक है emotional intelligence या फिर जिसे हम emotional quotient भी बोल देते हैं और दूसरा है IQ एक है EQ that is emotional quotient दूसरा है IQ that is intelligence quotient अब यह जो IQ नाम की चीज़ होती है आप बोलते हो ना की बड़ा हाई IQ का आदमी है या बड़ा हाई IQ का बच्चा है हाई IQ का मतलब क्या कि आपकी intellectual intelligence जो है वो काफी जादा हाई है you know the things you know the understand the things emotional quotient की अगर हम बात करें तो emotional quotient अगर आपका high है इसका मतलब you have high emotional intelligence आप अपने emotions को समझ कर उन्हें manage करना जानते हो आप दूसरों के emotions को समझ कर उन्हें manage करना जानते हो अब यह IQ की अगर मैं बात करूं तो हमारा IQ एक certain age तक बढ़ता है हम जब एक से लेके लगबक 5-6 साल तक के होते हैं तब तक हमारा IQ ग्रो होता है उसके बाद हमारा IQ नहीं बढ़ता उस age में जितना बढ़ गया बस बढ़ गया लेकिन आगर मैं बात करूं EQ की यानि की emotion quotient की या हमारी emotional intelligence की इसके उपर कोई age की foundations नहीं है आप 10 साल के हो तब भी अपनी emotion intelligence में manage कर सकते हो उसे control कर सकते हो उसे grow कर सकते हो आप 50 साल के हो तब भी emotional intelligence को आप बढ़ा सकते हो how to manage them आशीश उसी पर आएंगे ओके 10 minute rookie उस पर भी आ रहे है और एट सो emotional intelligence की अगर हम scientifically बात करें there are four components of emotional intelligence scientifically अगर हम बात करें तो emotional intelligence के चार components होते हैं और आप step by step her component को achieve करते हो सबसे पहला होता है self-awareness फिर आता है self-management फिर आता है social awareness and फिर आता है relationship management self-awareness self-management social awareness then relationship management अब इन चारो words को हम समझते मैंने कहा कि आप एक एक करके step by step चड़ते हो और यह चारो steps को आप achieve करते हो उसे हम बोल देते हैं emotional intelligence सबसे पहले हम बात करते हैं self-awareness की self-awareness का क्या मतलब होता है और यह components को समझना जरूरी है आशीश यह components को समझना जरूरी है जब हम इन components को समझते हैं उसी से हम आगे aware हो कर फिर हम बात करते हैं जैसे कल हमने attitude के case में देखा था attitude में हमने क्या पढ़ा था that there is a there are three things in attitude क्या क्या सी ए बी हमारा cognitive affective and behavioral part हमारा knowledge part जिसे हम belief भी बोल देते हैं हमारा क्या था feelings वाला पार्ट और हमारा action part इसी तरह से हमारे emotional intelligence में there are four things अब वो चारों चीजों को जब हम समझ लेंगे उसके बाद हम पता कर पाएंगे कि भाई हम कहां stand करते हैं all right so आपने attitude में तीन चीज़े याद की थी कैब आपने कैब याद किया था attitude में मैं देख पा रहा हूं बहुत सरे हमारे जो student कल हमारी class में थे दे अंडेस्ट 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 एट कंसेप्ट एंड वो लिख भी रहे हैं and emotional intelligence में we have to remember four things all right so there are four components self-awareness self-awareness या फिर आत्म जाग रुकता अब आत्म जाग रुकता या self-awareness का मतलब क्या है you recognize your own emotions and understand how they affect your thought and behavior आप यहाँ पर अपने जो emotions होते हैं आप अपनी भावनाओं की पहचान करते हैं और समझते हैं कि वो आपके विचारों और व्यवहार को कैसे प्रभावित करती हैं जैसे की मैंने अभी आपको एक example लिया let's say a example ले लेते एक गाना था that you used to listen with your boyfriend or girlfriend आपका एक you were in a relationship all right so आप एक गाना अपनी boyfriend या फिर girlfriend के साथ बैट कर सुनते थे and that song was favorite of yours all right आप जब भी मिलते थे तो वही वाला गाना गाते थे और राइट और गाना जो है आपकी वह relationship का एक benchmark बन चुका था और जब भी मिले वह गाना गाकरी मिलते थे फिर आपका ब्रेक पूझा जाता है नेच्रल अब जब ब्रेक अब हो गया उसके बाद जब आपने वह गाना कहीं सुना डाट गाना और बैट तोंग विल्ट रिगर दी amount of sadness or trigger the emotion of sadness in you अब आपने यह गाना जब सुना तो आपके अंदर एक emotion जागेगा that is the emotion of sadness अगर आपने यहां पर यह realize कर लिया कि that song all right जो कि मैं सुनता होता था या मैं सुनती होती थी उसके साथ अब अगर मैं सुनता हूं या सुनती हूं तो भई नोस्टेल्जिया होता है sadness आती है और मुझे वो गाना अवाइड करना चाहिए मुझे वो गाना नहीं सुनना चाहिए तो आप यहां पर क्या कर रहे हो सबसे पहले आपने इडेंटिफाइ कर लिया और अगर आप उस गाने को अवाइड कर पा रहे हो तो आपने सेल्फ मेनेजमेंट यानिकी अपने आपको मैनेज भी कर लिया और राइट जया और आप सोचो और पिए अई एपन्स एंड ओवर कम बिदेट राइड वाइट यह भॉत होता है है ना बहुत होता है ओके ओके ऑगे यहां पर देखो याद भी आ गए ठीक है single लोगों के लिए example क्या हो सकता है आप बताओ अंकित single लोगों के लिए example let's say आपका कोई दोस्त था दोस्त के साथ आप बैठ कर कहीं पर चाय पानी पीने जाते थे अब वो दोस्त जो है उसकी शादी हो गई और वो दोस्त अब आप से बात नहीं करता है अब जब भी आप वहां चाय पीने के लिए जाते हो आपको अपने दोस्त की याद आ जाती है ठीक है इतना चलेगा तो वाट विल हैपन आप वहां पर चाय पी नहीं नहीं जाओगे तो यह है emotional intelligence जहां पर पहला step जो था that is identifying your emotions आप यहाँ पर self-awareness कर रहे हो self-awareness मतलब क्या कि आपको किस चीज से बुरा लगता है किस चीज से अच्छा लगता है for example कई लोगों के लिए होता है कि कुछ भी करने का मेरी इगो हर्ट नहीं करने का या फिर तू और कुछ मर्जी कर ले लेकिन मुझे यह वाली गाली मत दे अब यह क्या है यह ट्रिगर यह मुझे पता चल गया कि अगर मैं यहां पर यह identify कर लेता हूं तो मैं यहां पर self-awareness की exercise में जा चुका हूं इसी तरह से आप यह लगा लो कि कोई मुझे अगर हसके बात करे तो मैं पिगल जाता हूं अब मुझे पता है कि भाई अगर कोई मुझ से हसके बात करता है तो इमोशनली मैं फूल बन जाता हूं ना दिस इस self-awareness all right manage your thoughts की आप सिंगल ओके चली ठीक है ना self-awareness का मतलब सिरफ इतना ही है कि कौन सी चीजों से आपको गुस्सा आता है कौन सी चीजों से आपको खुशी होती है कौन सी चीजों से आप sad हो जाते हो कौन सी चीजों से आप energetic हो जाते हो excited हो यह सारे जो factors आप यहाँ पर identify करते हो इसे बोलते हैं self-awareness अब जब self-awareness हो जाती है ज़म मुझे पता है की था यफ तर पिघाली अजरी मुझे आंकर देखाता है यर जब भी मेरे साथ कोई भी यहाँ पर हरकत करते है टो मुझे गुसा आ जाता जब आपने यह identify कर लिया, then we move on to the next step, आशीश क्या कर है बट सर, it gives warm feeling, I don't think it should be controlled, as I think, does it do, relates to, आशीश, please understand one thing, please understand one thing, मैंने पहले भी दिन एक आपको वो दिया था, एक example दिया था, example मैंने उस दिन भी यह दिया था कि, let's say there is a TV, आपके घर में TV है, remote है, अब क्या है कि आप अ आपने TV के remote का button दबाते हो, उस TV में गाना बजना शुरू हो जाता है, remote का button दबाया तो उसमें कोई वो रोने धोने वाला daily soap आ जाता है, आपने button दबाया तो वो TV जो है आपको वो dance program दिखाना शुरू कर देता, news दिखाना शुरू कर देता, ultimately who is in the control, that you are in the control because you have the remote, इसी त आप देखो आपका दोस्ता कर अगर आपको प्रेज करेगा तो you will be happy, अगर आपका दोस्ता के आपको दो गाली देगा तो you will be sad, you will be angry, इसी तरह से आपका प्रोडोसी अगर आपको कुछ बोल देगा तो आपके emotions किसके हाथ में, आपके हाथ में तो नहीं है न, ultimately what is the aim of your life, aim तो हमेशा यह होता है कि life should mean my control, हम हमेशा हम पैसा भी इसी लिए कमा रहे हैं, हम पावर भी इसी लिए कमा रहे हैं कि चीजे मेरे control में होने चे, लेकिन हम यह भूल जाते हैं कि हमारे खुद के emotions ही हमारे control में नहीं है, alright, and we feel happy about it, कि हम दूसरे हमें खुश कर रहे, अरे हमा हो, जब आपने यहां पर यह first step, first step आपने अचीव कर लिया, तो उसके बाद आता है, second step, alright, so, okay, फिसल गया, कोन फिसल गया, okay, okay, thank you, Ashish, I go, okay, okay, good, good, so, when we achieve the first stage, जैसे कि मैंने अभी आपके लिए दिखाया, that when you achieve the first stage, you move on to the second stage, that is self-management, अब self-awareness के बाद आती है, है, self-management, self-management, क्या है, पहले उसकी definition लिखते है, उसके बाद हम, जो है, उसको कैसे अचीव करना, उसके बाद करें, alright, आई, self-management की बात अगर करें, यहां पर क्या होता है, that after you recognize your emotions, आप जब आपको पता चल गया, कि कौन से emotions आपको कब generate होते हैं, उसके बाद, you are able to control your impulsive feelings and behaviors, manage your emotions in healthy ways, take initiatives, follow through on the commitments and adopt to the changing circumstances, basic सी बात सिरफ इतनी है, कि आप अपनी भावनाओं में बहने से बचते हो, इसे बोलते हैं, self-management, क्या अभी कोई लिख रहा थाना, कि वैसे तो सक्त है, बट यहां मैं पिगल गया, okay, so जो पिगलने से बचना है, उसे बोलते हैं, self-management, understand one thing सबसे पहले आप क्या करते हो, सबसे पहले आप identify करते हो, कि कौन सी चीज़ें आपको trigger करती है, उसके बाद आप उन चीज़ों को control करते हो, उन feelings को control करते हो, देखे, external factors तो आपके हाथ में है नहीं, for example, आप किसी को like करते हो, अब वो जब भी आपके सामने आता है या आती ह तो आप एकदम बह जाते हो, है ना, उस टाइम पर आपका दोस्त भी अगर आप से कहे यार 2000 उपे दे ना, तो आप अरे तू पकड़ ना, so that thing, जब आपको ये पता चल गया कि सामने वाले के आने से मुझे मैं feelings में बह जाता हूं, तो यहाँ पर आप सबसे पहले क्या करो होगे, आप सबसे पहले अपनी feelings को control करोगे, कि भाई, come what में, come what में, कोई भी मर्जी आए जाए, मैं feelings में बहूंगा नहीं, I will control my impulsive feelings and behavior, मैं अपने actions को और अपने feelings को control करूँ, एक तो यह, यह decision लेना होता है, फिर क्या होता है, कि I will manage my emotions in healthy way, अब यहाँ पर किसी ने suppress my emotions, नहीं, हमें अपने emotions को दबाना नहीं है, हमें अपने emotions को suppress नहीं करना है, हमें अपने emotions को channelize करना है, ओके, हमें अपने emotions को दबाना नहीं है, बट channelize करना है, channelize कैसे, माल लिजे, कोई यहाँ पर बहुत ज़्यादा sad है, और रइट किसी का कोई अपना बिछड गया, कि किसी के घर में कोई प्रॉब्लम आ गई कोई भी वजह से कोई सैड हो सकता है या फिर किसी ने धोखा दे दिया ब्रेक अप हो गया जो भी वजह से सैड हो सकते हो अब सैड होने के बाद you have two options, दुखी होने के बाद you have two options, आप एक क्या कर सकते हो, एक तो आप दुखी होकर रोपीट सकते हो, बैट सकते हो, खाना छोड़ दिया जी, sad हो गए, तो एक तो वो आपके पास रस्ता है, दूसरा है कि आप अपनी sadness की emotion को positively channelize करो, अपनी sadness की emotion को positive channelize करने का क्या तरीका हो आप लिखना शुरू कर दिया, पेंटिंग बनाने शुरू कर दी, ओल राइट पेंटिंग बनादी, या फिर राइट शुरू कर दी, अब जब बन्दा सैड होता है, तो फिर यू नो, जो है सभी शेरो शायरी जो है, गाने वाने जो है, वो उसी में लिख जाते हैं, वो आपको यहां पर बता हूँ की ब्रेक अपसे कैसे उबरें आल राइट बट यहां पर बता हूँ कि हमें अपनी जो फिलिंग्स हैं उन्हें चैनलाइज करना है जैसे हेमराज ने कहा कि इफ समबडी इंसल्टेड यो आप लेट से मैं बहुत ज़्यादा वाट से फैट हूँ और राइट सो इफ हैं इफ हैं फैट परसन एंड संबडी टॉंट्स मी कि यार तू इतना मोटा होता जा रहा है तो अपनी हेल्थ नहीं कर रहा है यह वो फलाना देमकाना या मेरा मजाक उड़ा दिया किसे अब मैं उससे गुसा करने की बजाए अपने गुसे को जिम में चैनलाइज कर गि होआँ गाँगा जिमींग करने के लिए जाओंगा मैंने क्या क्याक आपने ऑमोशन को पॉसितिव वे में चैनलाइज कर दिया इसी तरह है से येस ब fronts काने ऐस जो इस तरह हैं से आब अपने एमोशन को चैनलाइज कर तो आंग यहा डिलाइजमेंटव all right so that is called self-management या जिसे हम स्वाप्रव बंधन भी कहते हैं all right so you channelize your emotions फिर आता है social awareness third step is social awareness जिसे हम बोलते है सामाजिक जागरुकता अब देगे हमने अभी तक दो steps ही चड़े सबसे पहले self-awareness फिर हमने किया self-management जहां हमने देखा कि हमें अपने emotions को क्या करना है channelize करना है we don't have to suppress it we have to channelize it फिर आता है social awareness जब एक व्यक्ति अपने emotions पर control पा लेता है जब एक व्यक्ति अपने emotions को control करके channelize करना सीख लेता है तब he is ready to deal with the outer world जब आप अपने emotions पर control पा लिए तब आप outer world के साथ deal करने के लिए ready हो जाते हो अब outer world के साथ कैसे deal करना है तो उसके लिए यहां पर जो इन्होंने term use किये है वो है कौन सी social awareness social awareness का मतलब क्या है आपको हमेशा दूसरों के प्रती सहानू भूती होनी चाहिए you are in a situation to understand the emotions needs and concerns of other people pick up on the ocean emotional cause feel comfortable socially एक एक टर्म का मीनिंग है एक एक वर्ड जो यहां पर आप पढ़ रहे हो उसका मीनिंग है social awareness का क्या मीनिक है समझते हैं सबसे पहले तो आप दूसरों के प्रती सहानू भूती रखते हो सहानू भूती का मतलब यह कि आप इस mindset से चलते हो कि सामने वाला गुसा कर रहा है तो क्यों कर रहा है मैं उसका रीजन ढूंड़ों मैं आपको एक example देता हूं शुरू में मेरे साथ क्या होता था कि किसी ने अगर मेरे उपर गुसा कर दिया मैं उसके उपर तूट कर यू नो उसको ऐसे हो जाता था कि भाई तूने गुसा कर कैसे दिया और दिस इस जनरल एटिटीट इस इस जनरल बिहेवियर जबी किसी ने आपके उपर गुसा किया तो आपका नी जर्क रियक्शन होता है कि आपने मेरे साथ ऐसा बोला कैसे एक तरीका यह हो सकता है जब आप में emotional intelligence होगी तो आप ऐसे नहीं करोगे अगर सामने वाले ने आपको कुछ उल्टा बोल भी दिया and you have the emotional intelligence तो आप ऐसे नहीं करोगे आपकी अप्रोच अलग होगे आप empathy रखोगे सामने वाले के साथ सहानू भूती रखोगे आप कहोगे कि यह सामने वाला परिशान है कोई तो problem है इसकी life में क्योंकि यह मेरे उपर बिना वज़े गुशा कर रहा है तो there should be some problem in his life so सबसे पहला आपका क्या तरीका होना चाहिए that you have the empathy with the others कि यह यह इस तरह से behave क्यों कर रहा है I have not done anything wrong मैं तो एक्दम सही काम कर रहा हूँ but still he is getting angry that means there is some problem with him and that problem is something which I can help with or not all right so पहला हो गया सहानुभूती दूसरा है you understand the emotions needs and concerns of other people आप वहां पर कोशिश करोगे कि सामने वाले की emotions अगर ऐसे हैं let's say अगर वो गुसा है तो वो गुसा क्यों है अगर वो उदास है अब देके दो तरह हैं के यहां पर situations होती है and I believe you will agree with me there are two kinds of situations आपका एक दोस्त है पैठा था आपने उसके पास जाकर कहा हांवी क्या हाल चाल वो कहता है चला जाए यार मैं बहुत उदास हूं मेरे से बात मत कर अब यहां पर आप दो तरह हैं से response दे सकते हो पहला तो ego heart हो गया मेरा और तुने मुझे ऐसे बोल कैसे दिया मैं इतनी दूर से तेरे साथ मिल फिम यह दो अप्रोच जो गए एक emotionally intelligent आदमी अपने आप से बाहर निकलेगा और सामने वाले के जो दुख तकलीफ है या जो उसके emotions है उस emotion के पीछे कारण समझने की कोशिश करेगा and that is what we call self social awareness उसी को हम बोलते हैं social awareness और रइट social awareness में आप दूसरे के जो emotion से उसके पीछे कारण ढूंडते हो और आप ऐसा नहीं है कि सामने वाला दुखी है और वो आपको कुछ बोल नहीं पार तो आप वहाँ पर हसी खुशी मजाक उड़ा रहे हो आप वहाँ पर दूसरे वाले जो सामने वाला व्यक्ति है उसकी emotion से आप लूज में लेते हो और सोशली कंफरेबल फील करते हो कंफरेबल कैसे कि आपका दोस्ता बहुत ज्यादा गुसा था आप उसके पास मिलने के लिए गए आप एक अच्छी ख़बर शेयर करने के लिए गए थे लेकिन आपने देख लिया कि इसका मूड अच्छा नहीं ह आपने अपने ऊपर कंट्रोल कर लिया कि कोई बात इसका मूड अभी अच्छा नहीं है जब इसका मूड अच्छा होगा तब मैं इसके साथ वह चीनिू शेयर करूंगा अभी मैं अगर इसके साथ अच्छीनिवस शेयर भी करूँगँ तो देर इस नो पॉंट इनेट विक एक्शन कर रहे हो, getting my point, are we clear on this, yes, yes or no, social awareness, all right, so you let me know, all right, so अगर आपको social awareness समझ आया कि आप दूसरों के emotions को समझते हो, देखते हो, अब्जर्व करते हो कि उनकी emotions ऐसे क्यों है, उसे समझते हो कि कोई तो reason होगा, जब आपको ये समझ आ गया कि दूसरे का emotion ऐसा क्यों है, उसक according, जब आप काम करते हो, तो उसे बोल देते हैं, relationship management, दूसरे को आप channelize करते हो, सामने वाला गुसे में है, आपको पता है कि ये गुसे में है, कोई वजय से गुसे में तो है, आप उससे पूछते हो, कि ये देख, तेरा गुसा जो है, वो मुझे बता, अगर वो बताता है, तो उसे आप कहते हो, कि हाँ, कोई बात नहीं, तेरा गुसा जो है, वो जायज है, ये तेरे साथ गलत हुआ, और आप उसे calm down करने की कोशिश करते हो, अगर वो कहता है कि नहीं यार, मुझे नहीं बताना, ओके, मत बता यार, कोई बात नहीं, ये लिए पानी पी, मैं अपल ले, मालो दो दोस्त है, दोनों ही यहाँ पर जो है, इमोशनली इंटेलिजेंट नहीं है, और रेट, दो दोस्त है, दोनों ही, इमोशनली इंटेलिजेंट नहीं, बोट अव देम लैक, इमोशनली इंटेलिजेंट, एक गुसे में है, दूसरा उसके पास गया, दोनो लड़ पड़ेंगे कि तुने घुसा कैसे कर दिया मेरे उपर यार मैं तेरे पास मिलने के लिया है तुमेर उपर घुसा कर रहे हाओ डेर यू दोने लड़ पड़ेंगे अगर एक Emotionally Intelligent है वो अपने Emotion को भी समझता है वो सामने वाले इसकी हमने बात की कि सामने वाले की Emotions क्या है उसे भी समझेगा और सामने वाले की Emotions को समझने के बाद react करता है there are two terms one is react and other is act never react हमें कभी भी react नहीं करना चाहिए हमें हमेशा act करना चाहिए reactions जो होते हैं they are knee jerk always हमें सामने वाले की situation को समझते हुए फिर act करना चाहिए फिर हमें action लेना चाहिए and emotionally intelligent व्यक्ति आप हमेशा देखेंगे जो भी emotionally intelligent होता है वो सब के साथ अच्छे से रहता है उसे पता होता है कि भई सामने वाले का emotion कैसा है समझने के बाद वो को react करता है और एक्ट करता है सो relationship management में क्या आगया you know how to develop and maintain a good relationship communicate clearly inspire and influence others work well in a team and manage conflict अब यह सारी चीज़े समझने लाइक है कैसे जी अब जब आप तीन स्टेप्स अल्रेडी चाड़ चुके हो इस पाइदान में या इस लेडर पे आप तीन स्टेप्स अल्रेडी चाड़ चुके हो सबसे सबसे पहले आ गया self-awareness आपने अपने emotions को जाना फिर अपने emotions को manage किया फिराया social awareness जब आप यहां पहुंच जाते हो तो you are a leader तब आप क्या बंते हो leader बंते हो okay तब आप leader बंते हो आपकी intelligence आप में बहुत सारी हो सकती है but जब तक आप की social skills नहीं होंगी you cannot be a good leader all right second difference what difference क्या पूछ रहो Lauren King किस चीज में difference पूछ रहो वो बताई so if you want to become a leader you have to you know have to have good social skills and good social skills में सबसे पहले ही आ जाता है क्या emotional intelligence चलिए so relationship की हम बात कर रहे थे relationship management की बात कर रहे थे how to आपको पता है relationship management का मतलब क्या that you know how to develop and maintain good relationships आपको पता है कि अच्छे रिष्टे कैसे बनाने है और उन्हें कैसे maintain करना है communicate कैसे करना है clearly कैसे clearly communicate का मतलब यह कि आप अपने दोस्त के पास गय थे वो गुस्से में था उसने कुछ बोल दिया अब आप उससे कैसे बातचीत कर रहे हो उसके emotions को समझने की कोशिश कर रहे हो और उससे कारण जानने की कोशिश कर रहे हो कि भाई बता ना मैं तेरी लिए ही तु हूँ यह तु बता मुझे कि तेरी जिंदगी में क्या प्रॉब्लम है जिसके वज़े से तु इतना गुस्सा उसे आप बड़े प्यार से कहते हो कि यह गुस्सा तेरा नीचर नहीं है मैंने तुझे देखा है तु बहुत ही अच्छा इंसान है तु गुस्से वाला अदमी नहीं है और रहे तु मुझे बताना कि तेरे गुस्सा क्यों आ रहा है अब बड़े दिनों बाद मेने तुझे ऐसा देखा कि तुरे में गुस्सा आयर बट तु ऐसा है नहीं तु प्लीज यू लेट मी नो मैं तेरी हल्प करूंगा अब यह क्या है दिस इस दी कॉम्मुनिकेशन यू हाव गूड कॉमुनिकेशन स्किल तभी आ आप दूसरों को भी इंसपायर करते हो दूसरों को इंसपायर करते हो कैसे डिर डिर अटू काइड्स अव पीपल मान लीजी दो आई-ए-एस ओफिसर एक ही जगहां पर है एक इस आफिसर के पास कोई गरीब आराया कोई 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 प्रप्राब्लम में है परसन वह उसके प पुलिस अल्राइट एक दूसरा एस ओफिसर है उसके पास एक ही व्यक्ति आपके यह सामने पांच बारा कि कोश्चन पूछता है उस व्यक्ति ने जब भी कोश्चन पूच्छा आएस ओफिसर ने बड़े प्यार से उसे जवाब दिया और सामने वाले के जो इमोशन्स है सामने वाला दुखी भी था तब भी उसके इमोशन्स को उसने चैनलाइज कर दिया पॉजिटिवली मैनेज किया अब दोनों ही सिच्वेशन में दोनों आई एस ऑफिसर से एक ने उस व्यक्ति को दु दूसरे वाला जो है वो अच्छा एक्जामपल सेट करेगा बिकॉस उसने इमोशनली अपनी इंटेलिजेंस भी दिखाई और दूसरों को भी मैनेज किया आप भी अगर फोलो करना चाहोगे तो यह दूसरे वाले आई एस ऑफिसर को फोलो कर तो इमोशनली एंडे मैनेच कंफ्लेक्ट्स इंब अच्छह चला लेते हैं वो अच्छे टीम लीडर्स पी अदे होते हैं और उन्हें कंफलेक्ट भी मैनेच करना आता है और रेट तो इन दर्स्मेंट इंफ्ल्वेंस इन एक्स्ट्रीम कंडिशन लाइक हैंडलिंग कर फ्यू और दाट स उस मर्डर जिस व्यक्ति का हुआ, उस व्यक्ति के घर वालों ने उस मर्डर जिस व्यक्ति का हुआ, उसकी डेड बोडी को सड़क पे रखके जाम लगा दिया, आप एक SDM हो, आप वहीं पोस्टेड हो, सड़क पे जो वाहन है, याता याता है, वो smoothly चलता रहा है, this is your responsibility, ना, आपकी सारी टीम मेंबर्स, उन फैमिली मेंबर्स को समझाने के लिए जाते हैं, कि भई, ये सड़क मत जाम करो, आपका दुख दर ठीक है, बट सड़क मत जाम करो, सड़क खुली रहने दो, उन्होंने का कि क्यों भई, हमारा बंदा गया है, आप कुछ कर प्रशासन कु यहां पर जब जाते हो, उनका गुशा ऑल्रेडी बहुत जादा बढ़ चुका है, वो जो व्यक्ति जिसके डैथ हुई है, उनके घर वालों का गुशा ऑल्रेडी बहुत जादा बढ़ चुका है, आप एक SDM हो, लोगों को आप से उमीद है, आप वहां जाकर, सिटुएश को सुधार भी सकते हो, it will all depend upon your emotional intelligence, nobody is going to ask you the questions of geography or history there, of course these questions are necessary in mains examination, but I am saying कि जो lifetime एक officer की quality जो काम आती है वो है emotional intelligence, emotional intelligent officer, emotionally intelligent officer, सड़क पे बैठे हुए in aggrieved family members को समझाएगा और उन्हें घर भेज़ देगा, एक emotionally intelligent person ही ये कर सकता है, जो एक ऐसा officer जो की emotionally intelligent नहीं है, वो situation में part of the problem बनेगा, part of the solution कभी नहीं बनेगा, आप अगर एक emotionally intelligent SDM हो, आप वहाँ जाकर उन्हें कहोगे कि मैं आपके इस दुख में समझ सकता हूँ कि आपकी कितनी बड़ी ये problem है, and I completely feel your problem, I completely understand your problem, and I believe कि आपकी ये जो problem है, इसका जल्द से जल्द solution होना चाहिए, मैं उस solution को लाने में आपकी अभी मदद जो कर सकता हूँ, वो अभी कर रहा हूँ, जो long term measures हैं, वो भी मैं आपके सामने ही कोशिश कर रहा हूँ कि वो हो जाए, अब आप मेरी सहायता करिए, इन problem का solution ढूणने में, और आप यहाँ पर बैठ कर, उस problem का solution नहीं ढूण रहे, let's say हमें murderers को पगड़ना है, so you are not solving the problem by sitting on the road, because मेरी पुलिस जिनोंने murderers को ढूणना था, वो अब आपके पास आके खड़े, so if you will sit here, हम दोनों ही उस problem का solution नहीं ढूण रहे, अगर हम दोनों को उस problem, यानि कि अगर हम दोनों को ही murderers को पगड़ने में इंटरस्ट है, तो आप यहाँ से हटिए, ताकि मेरी पुलिस जो है, आपको यहाँ से हटाने के बाद, वो जाकर अपना असल काम, जो कि murderers को पगड़ने का है, वो कर सके, now this is how you communicate, this is how you communicate with a grieved family, एक ऐसा परिवार जिनका व्यक्ति already जा चुका है, उन्हें समझाना आना चाहिए, उनके emotions को समझ कर, communicate करना आना, that is what you call relationship management, और यही सबसे बड़ी quality है, जो on ground आपको कामाती है, समझाया, did you, did you get the point, समझाया, was the solution good enough, yes or no, was the solution good enough, yes, so this is how it works, this is how it works on ground, all right, चले, so this is, these are the four steps, all right, these are the four steps in the emotional intelligence, जो कि हम exam में भी लिख कर आ सकते, all right, हाँ, चले, चले, अब आगे बढ़ते हैं, और emotional intelligence से हम और दो चार बातें जुड़ी हुई जो हैं, वो देख ले, what if we don't regulate our emotions, अगर हम अपने emotions को regulate ना करें, तो क्या होगा, natural सी बात है, कि एक example, example, example से समझते हैं, all right, अगर मैं अपने emotions को regulate ना करूं, तो क्या होगा, एक example से समझते हैं, all right, let's say there is an examiner, आपने mains लिखा, mains लिखा, okay, हमराज दो मिनिट में इस प्यार हो, okay, आपने mains लिखा, mains check होना था, जिस examiner ने आपकी mains की copy check करनी थी, वो examiner अभी office के लिए आ ही रहा था, कि घर पे सुबह ही उसकी wife के साथ उसका जगड़ा हो गया, चाय दी थी उसकी wife ने, वो चाय जो थी, वो थंडी थी, इसका mood वहीं off हो गया, आप wife के home only, घर के लिए जब, ऑफिस के लिए जब निकल रहा था तो रस्ते में टायर puncture हो गया, और ज्यादा दुखी हो गया, और ज्यादा फ्रस्टेट हो गया, जब ऑफिस पहुंचा तो थोड़ा लेट था, बॉस को गुसाया हुआ था, और जदा बॉस ने उसको जाड़ दिया, उसको थोड़ा सा और डांट दिया, तो ही गॉट इवन ओर फ्रस्टेट, अब एस इतना सब कुछ हो जाने के बाद, सुबह सुबह, सुबह के दो घंटे में, इतन राइटिंग शीट, हाउज दी सिचुवेश्टिन, डू यू गेट इट, ना ये व्यक्ति जो की बहुत ज़्यादा फ्रस्टेटेटेटेट है, सुबह से लड़कर आया हुआ है, अब इसके हाथ में, आपकी मेंस आंसर राइटिंग की जो कॉपी है, वो हम दे देते, इंटेलिजेंस वोकस, अगर हम emotional intelligence नहीं है, अगर हम emotionally intelligent नहीं है, तो आपकी मेंस की कोपी तो गई, साथ यसाथ ये व्यक्ति और लोगों का भी करियर impact कर जाएगा, तो emotional intelligence becomes very important in our life, कैसे थोड़ा सा और समझते है, emotions जो हैं वो हमारे day-to-day actions को effect करते हैं just like attitude emotions भी जो हैं वो हमारी day-to-day जो life होती है उसमें हमें decision लेने में help करते हैं या फिर हमारे decisions को impact करते हैं अगर एक व्यक्ति strong emotional intelligence वाला है उसकी better public self regulation होगी better public relationship management होगी and उसका जो graph career graph है वो high जाएगा लेकिन अगर एक व्यक्ति कमजोर emotional intelligence वाला है या lower emotional intelligence वाला है उसकी self regulation भी poor होगी जब वो दुखी होगा तो binge eating binge eating का concept सुना है आपने जब दुखी होगा तो वो binge eating करता पाया जाएगा जब excited होगा खुश होगा तो वो over spending कर देगा in all such situations उसका जो career graph है वो भी नीचे जाएगा उसका health graph भी नीचे जाएगा उसका आप कह रहे हो कि repentance में जाएगा ultimately ये लोग जो होते हैं जो emotionally intelligent नहीं होते ये repentance के vicious circle में फच जाते हैं आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा for example आप किसी ने आपको आके कुछ कहा let's say mother and father के एक example लेते हैं आपके घर पे आपके मदर ने आपको कुछ कहा कि बेटा खाना खाले आपने का कोई बाद नहीं खालू और रग दो फिर दूसरी बार आके उन्होंने कहा कि खाले यार थोड़ा ठंडा हो रहा है आप अब जो है एकदम फट जाते हो आप अल्रेडी किसी बात से दुखी थे कि भाई उसने फोन नहीं उठाया मैं इतने टाइम से फोन मिला रहा हूं और उसने फोन नहीं उठाया और यह सारा गुस्सा कहा चैनलाइज हो गया अब बाद में जब थोड़े टाइम बाद मदर फिर प्यार से आके आपको कहती कि खाले बटा अब हम रिपेंटेंस की सरकल में चले जाते हैं अब हमें पच्टावा होना शुरू हो जाता है कि एक वो है फोन नी उठाया एक मदर है कि हमने लड़ भी दिया देन अगेंची इस कमिंग की भई खाना खाले अब मुझे गुसा क्यों किया उसका पच्टावा होना शुरू होगा और यह पच्टावे का एक विश्य सर्कल शुरू हो जाएगा यह एक नगेटिव पॉइंट है जब हमारे पास emotional intelligence नहीं होती है emotional intelligence का career पर भी effect हो सकता है definitely होता है definitely अभी तो अमने बात की अंजली की हम जो है emotional intelligence अगर हम में है तभी social awareness हम में आती है और तभी relationship management भी आती है for example अब अंजली ने ये point उठाया तो एक example तो देना बनता है मानली जी आप एक team leader हो अंजली आप एक team leader हो and आपकी team में 2-3 लोग हैं जो कि आपके साथ काम करते हैं एक भ्यक्ती है वो बार-बार आके आपको बोलता है कि आज मेरे साथ ये problem हो गई आज मेरे साथ ये problem हो गई and आप उससे irritated हो कर आप गुस्से में हो इतने मैं आपके boss का phone आ गया अब boss का जब phone आया तो आपने अपना सारा जो गुस्सा जो employee का था अपने boss पे निकाल दिया boss ने थोड़ी सी बात पूची आपने का क्या दिमाग खाते रहते हो नहीं मेर को बात करनी आप boss का गए गए एक काम कर resignation का लेटर लिग दे या फिर में तरको fire कर रो नाव वाट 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 का करीयर गटिंग एफेक्ट इफेक्ट इफेक्ट वाई हमें जहम जितने भी इविल्स देखते हैं हमारे आसपास जितने भी बुराईयां देखते हैं वह हमारी emotional intelligence नहीं है उसी के जैसे murders होते हैं because we don't control anger okay अगर हमारा anger control होता तो हम किसी को murder नहीं करते तो IPC 302 हम पर नहीं लगती grievous hurt नहीं करते all right अगर हम बात करे crime against women की because we don't have the control over our lust that is why हमें देखने को मिलता है कि crime against women जो है वो बढ़ता जा रहा all right grief जब हम दुखी होते हैं क्योंकि हमारे अंदर बहुत ज्यादा दुख हो जाता है हम suicidal हो जाते हैं all right अरे बच्चों को देखा यार हमने exam में fail हो गए तो यार वो extreme steps लेने के लिए चले जाते हैं this is just an exam okay आप इतने कितने दुखी हो गए आप यह नहीं सोचते कि आपके parents का क्या होगा आपके जो family members है उनका क्या होगा because just because you don't have emotional intelligence you destroy the life of your family क्यों क्योंकि exam में पास नहीं हुए चलो जी कूद गया अरे इतना मतलब मैं क्या बोलू मुझे समझ नहीं आता तो यह emotional intelligence ही है जिसकी वज़े से हम extreme steps लेते unlimited desire इसी के वज़े से हम काम में धूखा दरी करते हैं corruption करते हैं cheating करते हैं everything like that so jitnay bhe evils आप देखते हो हमारी life में जितने भी problems है they are because हमारे अंदर emotional intelligence नहीं है benefits of emotional intelligence कई बार पूछी लेते है benefits बताओ वैसे तो I believe कि आपको concept clear हो गया होगा but still for writing purpose एक तो हम self-regulation कर पाते हैं हमारे जो खुद का behavior होता है उसे हम control कर पाते हैं so हमारे interpersonal relations जो है वो अच्छे होते हैं हमेशा आप देखिएगा जो emotionally intelligent person होगा उसके interpersonal relations जो है चाए वो अपनी mother हो father हो या अपने brother हो कोई भी आपकी life में आपकी wife हो husband हो बच्चे हो सब के साथ interpersonal relations जो है वो आफिस ट्रॉंग होते हैं सब आप पे rely करते हैं you become a credible person all right दूसरा यह है कि you become a good team leader आप office में भी आते हो तो आप एक अच्छे team leader बनते हो तीसरा है कि आप excel करते हो अपने उस scenario में जहां पर आपके पास बहुत ज़्यादा बर्डन होता है बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है stress होता है stress के अंदर भी आप अच्छा perform करते हो that is again a very you know that is again a very good trait about you know right so फिर आता है ability to manage your failures and success हमने बात की थी स्थित प्रग्या स्थित प्रग्या होने की do you remember that term पहले दिन हमने बात की थी कि स्थित प्रग्या हो जाओ स्थित प्रग्या मतलब क्या आपकी बुद्धी स्थिर होना आप खुशी में जादा खुश नहीं हो जाते आप दुख नहीं हो जब गमी में जादा दुखी नहीं हो जाते यह sadness आपको उतना इंपेक्ट नहीं करता now this is how emotional intelligence work all right एक चीज एक चीज और याद रखना हमारे बड़े भी अक्सर कहते हैं कि जब कभी बहुत जादा खुश हो और जब कभी बहुत जादा दुखी हो गुस्से में हो कभी भी डिसीजन नहीं लेना चाहिए ओल्रेड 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 ओल्वेज पॉस्पॉन दिडिसीजन फॉर नॉर्मल माइंड सेट ओल्रेड तो यह जब emotionally intelligence होते हैं तो वह हम इस चीज के उपर भी काभू पा लेते हैं and emotionally intelligent अगर आप हो तो आपका control आपके हाथ में हैं लोग आपको manipulate नहीं कर रहा है वह ऐसा बड़ा करते हैं तेरे को पता नहीं हो तेरे बारे में कितना गलत बोल रहा था मैं नहीं सुन सकता तेरे फाइदे जो हैं आप एक्जाम में लिख सकते हो हमारे रिलीजेंस में भी कुछ बाते कही गई है emotional intelligence को लेकर सबसे पहले तो हमें यहां पर यह बताया गया है yoga school कि अगर हम बात करें तो yoga school में हमें कहा गया है कि the best way to gain control over your emotions is pranayam meditation and seva अगर आप अपने emotions के उपर control करना चाते हो तो pranayam meditation and seva this is the best way to control your emotions दूसरा सिखिजम में अगर हम बात करें तो उसमें एक ही बात कही गई कि मन जीते जग जीत यानि कि if you control your mind then you control the world or then you win over the world इसी तरह से अगर हम बात करें Buddhism की तो Buddhism में यहां पर middle path की बात की गई है all right so they talk about not this not suppressing the emotions but they talk about channelizing the emotion in the right path all right okay shivam baki sari slides to Hindi में थी बास बस यह एक दो slides है जो कि the pure English में आगे but otherwise every slide was in Hindi I guess all right so jainism जो है yes jainism में कहीं हमें देखने को मिलता है कि suppression की उपर बात की गई है की emotions को suppress किया जाना चाहिए but do we need to suppress our emotions क्या हमें अपने emotions को सप्रेस करना चाहिए तो इसका जवाब है नहीं हमें अपने emotions को suppress नहीं करना दबाना नहीं है हमें अपने emotion school channelize करना एक कोर्ट याद रखो whatever you resist it persists आप जिस चीज़ को रिजिस्ट करते हो वो पर्सिस्ट करता है यानि कि आप जिस चीज़ को अवाइड करने की कोशिश करते हो या दबाने की कोशिश करते हो वो दबेगा नहीं वो उतने ही ज्यादा प्रेशर से बाहर आएगा और राइट so don't resist all right don't resist him I is late today all right him I can relate ho gaya telegram ID sir key kya hai all right my telegram ID aap chandkubha ke naam se search karna us me may a code it all right so kal Rabina kalbamilayam ID as my pool yeah all right so anyhow chandkubha advocate chandkubha ke naam se atah home mil jaega okay so emotional intelligence is not suppressing your emotions it is regulating and channelizing them any emotion can be good or bad I take his or importance about was at home key a key motion a chabi was at a hair burabi was at a depending on the situation for example anger is not bad always visit on get a key anger johai burah gussa hamisha burah but if you think from others other prefer perspective agar hum anger karriya gusha karrihan do say logo on per definitely burah it lakin agar hum anger karriya gusha karriya another Claro agar hum terror Kutar all right so it is all about channelizing your emotions in the right direction जो कि हमने पहले भी बात कि और राइट चली ओके लव की अगर हम बात करें लव फॉर नेचर इस गुड इसमें कोई दिकत निया है हेट फॉर क्राइम इस गुड इसमें कोई दिकत निया और इट चले ना गांधी जी का एक एक एक्जाम्पल कई बार आप एक्जाम में अगर कोट करना चाहो तो आप यहां पर कह सकते हैं कि गांधी यूज्ट एंपथी अक्री अकी ट्रेट ऑफ इमोशनल इंटेलिजेंस इ हमने कहा था कि इमोशनल इंटेलिजेंट व्यक्ति जो होता है वो दोसरों के प्रती सहानुभूती रखता है ना दिस सेम एंपथी वाज यूज़ बाई गांधी जी महात्मा गांधी ऑल्सो यूज़ दिस एंपथी और उन्होंने आकर कहा कि भाई इंडिया के लोगों मैं समझता हूं कि ब्रिटिशर्स ने तुम्हें हमेशा से दुखी किया है मैं तुम्हारे दुख को समझ सकता हूं नौ दिस वाट वी कॉल एंपथी इस वाट वी कॉल सहानुभूती महात्मा गांधी ने यहां सहानुभूती दिखाई किस के साथ इंडिया के लोगों के साथ एंड इंडिया के लोगों ने महात्मा गांधी को अपना लीडर बना दिया एंड डिस इस हाओ इमोशनल इंटेलिजेंस वर्क महात्मा गांधी ने भी इमोशनल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया एंड इंडिया के लीडर बने इंडिया को फ्रीडम की तरफ लेके कर और मैंने कहा कि भई emotional intelligence जो है न on ground काम करने वाला concept है चलिए तो ये हमने देखा how to develop emotional intelligence जो की मेरे से सबसे पहले पूछा गया था इसमें आप court कर सकते हो yoga school को जहां हमने कहा कि meditation जहां हमने कहा सेवा that is selfless service और हमने बात की प्राणायाम की इसी के साथ सबसे बड़ी जो यहां पर बात है वो है self awareness कई सारे self awareness programs भी चलते हैं आप उनका भी benefit उठा सकते हो emotional literacy यह एक और यहां suggestion आप exam में भी देकर आ सकते हो emotional literacy का मतलब यह है कि जो बच्चे होते हैं उन्हें emotions के प्रती उन्हें emotions के प्रती जागरुक बनाना चाहिए स्कूल में ही बच्चों के curriculum में ही हमें emotions का concept लेकर आना चाहिए और बच्चों को वहीं पर emotions के प्रती जागरुक बनाना चाहिए उन्हें सिखाना चाहिए कि बेटा हमेशा आपके according काम नहीं होगा, जब आपके according काम हो रहा है, आप खुश हो, बट उससे over excited नहीं हो जाना है, जब आप के according काम नहीं हो रहा, आप दुखी नहीं होंगे या गुस्सा नहीं हो, या बच्शपन से CQE बाती होती है, एक example देता हूँ, नव, यूनो, I have personal experience अभी कई सारे स्कूल्स है यहां पर गुडगाओं दिली में ही जहां पर बच्चों को यह सिखाने पर जोर दिया जाता है कि जब भी बच्चा कोई चीज मांगता है तो तुरंत पेरेंट्स को उसकी वो डिमांड पूरी नहीं करने चाहिए क्यों कारण यही है कि उसमें emotional intelligence आनी चाहिए उसे अपने emotions को control करना आना चाहिए and this is happening right now also there are some schools जो कि काफी अच्छे schools है उनमें ये चीज़े emphasize की जारे है खास करके जो छोटे बच्चे होते हैं हम emotional intelligence के lessons हमारी जो religious books है जैसे कि भगवत गीता हो गया उनसे भी ले सकते है leaders like महात्मा गांधी उनसे भी उनकी life से भी हम emotional intelligence सीख सकते हैं चले ये था जी concept of emotional intelligence अब जो लोग मेरे साथ शुरू से जुड़े हो हैं उनके साथ मैंने एक case शुरू के में इसे आपने किस तरहां से tackle करना है मैंने आपको ये भी बताया था कि भाई किस तरहां से आप answer writing करेंगे खास करके किस की खास करके जो है आपकी case studies की और रहेट तो ये एक हमने framework बनाया था ये हमने एक framework बनाया था case study को कैसे tackle करने का जिसमें हमने कहा था कि सबसे पहले brief में आप subject matter बताएंगे फिर आप stakeholders बताएंगे फिर ethical dilemma बताएंगे फिर option available and फिर दी best option so these are the five steps remember that five steps जब भी आप answer writing करने so one two three four and five ये पांच steps को आपने remember करने and writing मेरी थोड़ी सी ऐसे है सो थोड़ा सा हना मैं दुबारा लिखता हूं all right so this is the one this is two this is three this is four and this is five ये पांच steps है जो आपको answer writing के time पे ध्यान रखने है इन पांचो steps को याद कर लो भई इन पांचो steps को सबसे पहले क्या है brief डिसक ब्रीफ ली description description देनी आपको subject matter की दूसरा है कि जो stakeholders involved है वो आपको identify करना है तीसरा ethical dilemma identify करना है चौता है options available identify करने है और उनके pros and cons लिखने है और पांचवा है कि जो best option आपको नज़र आता है वो लिखोगे अब case study की अगर हम बात करें तो case study कुछ इस तरह corporate house था वो corporate house जो है chemical manufacturing का business करता था उन्होंने एक नया plant लगाने की सोची उन्होंने जब नया plant लगाने के लिए अलग अलग states में गए तो किसी state government ने उन्हें permission ने दी सिवाए एक के एक state government ने उन्हें permission दे दी और उस state में इन्होंने plant लगा दिया वो plant 10 साल के लिए चलाया 10 साल होते होते समझ आ गया local वहां के एरिया के लोगों को कि ये plant जो है बहुत ज़्यादा harmful है और उन्हें ये पता चल गया कि इस plant से जो है बहुत सारा environmental pollution हो रहा है हमारी health effect हो रही है और हमारे crops पे भी effect हो रहा इसलिए लोगों ने agitation किया ultimately government को decision लेना पड़ा कि वो plant यानि वो factory को बंद किया जाए फिर जब ये factory बंद हो गई तो दूसरे लोग सड़क पर आ गए जिनका employment effect हुआ था मैंने यहाँ पर बताया कि कई सारे लोगों की नौकरी चली गई कई सारी ऐसी छोटी-छोटी industries थी जो कि इस बड़े plant पर dependent थी उनका काम बंद हो गया और ultimately काफी ज़ादा economically impact आया क्योंकि ये factory बंद हुई ऐसी situation में आप एक senior minister हो और आपको बताया गया कि आपने इस situation को हल करना है आपने इस situation को हल करना है अब आप इस situation को कैसे हल करोगे तो इसके लिए मैंने आपको बताया कि ये framework है answer writing के time पे जो कि आप ध्यान रखोगे हिंदी में मैं बता रहा हूँ शिवम हिंदी में बता रहा हूँ उसको आप समझे हिंदी में सबसे पहले तो आप subject matter को थोड़ा सा describe करोगे वहां बताओगे कि पूरी जो case है उसमें में मुद्दा क्या है all right तो सबसे पहले मुद्दा बताओगे अंजली पहले एक बार इसको देखते हैं फिर उस पहेंगे all right so पहले तो आप में मुद्दा बताओगे दूसरा आप बताओगे stakeholders यानि कि किन किन के हितों को यहां पर हानी या नुकसान या फाइदा पहुँचने वाला so किन के हित इसमें जुड़े हुए है तीसरा आप बताओगे ethical dilemma क्या क्या है यानि कि अगर हम नैतिक तोर से देखें तो यहां पर कहां पर confusion या दूविदा नैतिक दूविदा कहां पे है फिर आप बताओगे कि आपके पास क्या क्या करने के समाधान या फिर options available है और शिवम पांचवां आप सबसे सही समाधान बताओगे और उस समाधान के करने से क्या फाइदे या क्या नुकसान होगे वो बताओगे अब ये case study आपने पढ़ी अब इस case study को आप अपने हिसाब से करो मैं आपको अपना एक answer जो है जो मुझे समझाया वो बताता हूँ all right so सबसे पहले हमने क्या किया मैंने आपको इहां पर brief बताया इस case study का brief मैंने क्या लिखा कि भई मैं एक senior officer हूँ मुझे इस case को इस तरह से solve करना है कि environment भी ना नुकसान हो environment का भी फाइदा हो जाए और जो ऐसे लोग जिने employment जिनकी खतम हो गई जिनको अपनी नोकरी से हाथ धोना पड़ा उनका भी benefit हो जाए industry की growth भी प्रभावित ना हो ऐसा decision मुझे कुछ लेना है जब मैंने ये बात लिख दी answer में ये एक line पढ़ते ही examiner को पता चल जाएगा कि भई ये जो बंदा है न इसको case अच्छे से समझ आ चुका है इसकी रणनीती इसकी strategy एकदम clear है and he knows what he is doing जब आपने ये ब्रीफ लिख दिया इतना ब्रीफ लिखते ही examiner को पता चल जाएगा कि भई बंदा एकदम बढ़िया सई solution लेकर आ रहा है solution पढ़ने लाएक है क्यों क्योंकि मैं बुद्ध में विश्वास रखता हूँ बुद्ध ने कहा था balance बनाना है and I believe in making balance मैंने यहाँ पर दोनो हितों की बात की सो ब्रीफ मैंने ये लिख दिया उसके बाद मैंने stakeholders involved क्या-क्या stakeholders है वो मैंने लिखा मैंने कहा जी इसमें इंसानों का और जानवरों का भी hit involved है वो सभी इंसान और जानवर जिनको pollution से यहाँ पर नुक्सान जेलना पड़ा उनका हित involved है दूसरा मैंने कहा जो अपनी नोकरिक हो बैठे हैं उनका हित involved है तीसरा मैंने कहा कि state government का भी hit है क्योंकि state government को उस factory से काफी सारा tax आता है और economic development में state government की भागदारी है और corporate house का क्योंकि उन्हें profit आता है तो यह सारे के सारे यहाँ पर क्या है stakeholders है यानि कि इन सभी का हित इसमें involved है हाँ जी रोई त्याजव बाकी सारी तो PPT देखो यार हिंदी में थी यार इतनी तो PPT यारा मलब कर लेंगे हिंदी में क्या हो गया लेंगे कोई बात बुस्टा में तो रए गुस्टानियो न चले ethical dilemma ethical dilemma क्या क्या है इस case में एक तरफ तो मुझे environment का ध्यान रखना है और दूसरी तरफ मुझे क्या करना है industrial growth का ध्यान रखना है तो एक तरफ तो environment हो गई दूसरी तरफ इंडस्ट्रियल ग्रो ग्रोथ हो गए तो एक तो ये ethical dilemma हो गया दूसरा हो गया health of the people versus employment of the people एक तरफ क्या हो गई लोगों की सेहत दूसरी तरफ क्या हो गया लोगों का रोजगार इन दोनों के बीच में मैं फस्ट गया सो environment यहां पर ethical dilemma मतलब क्या नैतिक दूविधा मेरे सामने क्या-क्या है वो मैंने आपको बताया आप और भी लिखेंगे मैं जस्ट एक सेंपल बता रहा हूं आपको कि किस तरह से answer लिखना है फिर मैंने options available बताए मेरे पास क्या-क्या options available क्यों क्यों क्योंकि मैं एक senior officer हूं मुझे power दे गई है कि भाई आप अपने हिसाब से situation को tackle कर दो मैंने का जी मेरे पास 4-5 options है मैं सारे लिखुआ पहला option यह था कि factory को बंद कर दो permanently that's it काम खत्म इस option के pros and cons बताईए अगर हम factory को permanently बंद कर दें तो इसके pros and cons क्या है यानि कि इसके फायदे और नुकसान बताओ इसका सबसे पहले हम अगर हम बात करें pros की या फायदों की तो यह एक quick solution है कि काम खत्म हो गया environment को benefit होएगा और बढ़िया हो गया लेकिन ये एक ऐसा option है जो extreme में जा रहा है जो कहां गया extreme में चला गया इसलिए हमें इसके नुकसान जादा बताने है क्योंकि इसके नुकसान वाके में जादा एंवायरमेंट तो बच गई लेकिन employment suffer हो गई यानि की रोजगार से लोग बेरोजगार हो गई दूसरा क्या इंडस्ट्रियल डेवलप्मेंट सफर होएगी और जो एरिया में तरक्की होने थी उसको यहां पर प्रभाव मेरे उसको उस पर प्रभाव पड़ेगा बाकी इंडस्ट्री भी यहां आने से पहले सोचेंगी तो ओवर ओल इंपैक्ट क्या है नेगिटिव इंपैक्ट एक यह ऑप्शन हो गया दूसरा क्या है लेट दी इंडस्ट्री कंटिन्यू एज यूजवल मुझे इंडस्ट्री को अलाव कर देना चाहिए कि भाई जो जैसा च ओलाइमेंट बनी रहेगी और क्या होगा इसका फाइदा जो लोग थे वह यहां पर बना पैसा कमाईएंगे इंडस्ट्री चलती रहेगी इंडस्ट्री प्रॉफिट कमाईगी सरकार को टेक्स जाएगं लेकिन इसके नुक्सान जढ़ा है नुक्सान क्या क्या होंगे एक environment को यहां पर degradation हो रहा है लोगों की health यहां पर degraded हो रही है और long term problems जैसे की cancer आदी फैलेगा इस तरह से यहां पर and animals को नुकसान हो रहा है तो इसके pros and cons आप देखो यह दोनो solutions मैंने जो लिखे हैं मैं इन दोनों में से कोई भी चूज नहीं करने वाला लेकिन मैंने यह दोनों लिख दिये इसका मतलब क्या कि मुझे पता है कि यह दो solution हो सकते हैं और examiner खुश हो जाएगा कि भाई यह दो solution इसको पता थे यह कर सकता था लेकिन इसने चूज नहीं किया फिर मैं आया तीसरे solution पे shift the industry to some other place मैंने कहा कि इंडस्ट्री को उठाओ और दूसरी जगां भेज दो अब यह तीसरा solution है लेकिन इसके इसके फाइदे क्या होंगे कि यहां पर environmental pollution फिलारी है कहीं और जाके pollution फिलाएगी वहां पर भी तो जाके pollution फिलाएगी न तो इसमें नुक्सान ही नुक्सान है यहां नहीं तो कहीं और का ethically and morally मेरे लिए ठीक नहीं है कि मैं एक नुक्सान पहुचाने वाली इंडस्ट्री को किसी और एरिया में भेज दो तो यह भी एक ऐसा option है जो कि मैं चूज नहीं करूंगा एक और चौथा option जो कि मैं चूज करूंगा उसके बारे में में थोड़ा brief में लिखूंँ उसके बारे में थोड़ा में प्रॉब्लम क्या है जब mोझे यह समझा गया कि इस इंडस्ट्री में यह यह प्रॉब्लम से उसके बाद में उस इंडस्ट्री के मालिक से कहूंगा कि भाई अपने यह यह मशीने बदलो और यह जितनी भी प्रॉब्लम वाली मशीने है इसे खत-أine करो नई machines लेकर आओ और तुम्हारा pollution नहीं होना चाहिए इस चीज के उपर तुम काम करो आप देखो यहां पर शुरुवात में लिख दिया कि it is a very big corporate house यानि कि एक बहुत बड़ा corporate house है और इनको एक industry में थोड़ा सा पैसा खर्च करने से कोई फरग नहीं पड़ेगा यह शुरू में लिखा हुआ है कि it is a big corporate house मुझे भी पता है कि इनको पैसा खर्च करने में कोई दिक्कत नहीं है तो industry को थोड़ा सा मैं यहां पर push करूँगा कि भाई तुम environment friendly हो जाओ जिन जिन लोगों का नुकसान हुआ है तुमारी वज़े से जिन जिन लोगों को health issues आए है उन्हें compensate करो एक hospital खोल सकती हो तो खोल दो नहीं तो उनके लिए insurance खरीदो इसके बाद मैं यहां पर क्या करूँगा कि industry को तुम change करो जो भी तुमें change करना है उसके बाद तुम industry चलाओ अब इससे क्या होगा इससे environment भी बच गई इससे employment भी बच गई इससे nature भी बच गया इससे production भी बच गई और everything is going to be in place समझ आया प्रोज एंड कौन सारी बता देश के प्रोज जादा है कौन क्या है इसके नुक्सान भी है नुक्सान क्या है नुक्सान केवल इतना है कि भाई जो industry owner है जो industry owner है उस पे थोड़ा सा क्या होगा economically थोड़ा सा वो जाएगा pressure जाएगा economically pressure जाएगा but that is something which can be compensated वो थोड़ा long term में profit कमा लेगा कोई बात नहीं लेकिन इस से solution सभी हो रहा है do you agree with this do you agree ladies and gentlemen do you agree with this solution yes or no yes or no yes or no yes or no haas a yes bolna hai yes should be there in the yes now this is how this is how we write a case study यह है एक तरीका के स्टरी को टैकल करने का यह है एक के स्टरी एक स्टरी आमिन के स्टरी को टैकल करने सर ओके सर बस कोर्ड और हैडिंग हिंदी में मिल जाए भाई कोर्ड के नाम से चांद कूबा लाइव चांद लाइव ओके just kidding okay so what will be the conclusion आशी यही तो मैंने कहा ना कि this is the fourth option जो कि मैं चूज करूँगा and this is how it is going to help यह सभी काम सुधार देगा सभी काम कैसे सुधारेगा कि भई एक तो environment को pollution नहीं होगा और रहीट सो आप से यही तो पूचा गया ना कि how will you tackle it so यह एक्शन में क्यों लोंगा और उस एक्शन के लिए मैं क्यों क्या-क्या फाइदे है क्या-क्या नुक्सान है ultimately मैं वो लिख के और कहूंगा कि this is the solution that I am going to take that is it all right that is it ठीक है इस तरह से answer writing करनी है हमने इस तरह से answer writing करनी है okay okay so कल कल एक और problem ले कर रहेंगे another solution spent on tax on on spend the tax on environmental up gradation by the government कर सकते है okay मैं यह नहीं कह रहा कि यही वाले solutions ही के वल अच्छे solution है इसके अलावा भी आप दे सकते हो learn with logics you can give even more better solutions so there is no problem in that all right you are even intelligent more more intelligent okay so कोई इश्यू नहीं उसमें कल मिले कल मिलते हैं कल एक दो और अच्छे यहां पर problems लेकर आउंगा वो हम discuss करेंगे और एक दो नए concepts लेकर आउंगा वो हम discuss करेंगे I hope कि आपको यह आज की class पसंद आई होगी मजाया होगा ओके एंड कल की class और ज्यादा भेतर हम देकर आने की कोशिश करेंगे all right and if you want to join with me आप चांद कुबा सर्च कर सकते हैं and telegram instagram हर जगा पर आपको comment मिल जाएगा telegram पर में जो है अपना यह क्या बोलते हैं PPT में वहाँ पर शेयर करता हूं all right so आज की डेट में तो मैं स्लाइड लेकर नहीं बट कल में शुष शेयर करता हूं all right चले कल मिलते हैं बस thank you thank you for being there with me आपके साथ बड़ा मजाया okay how to use the case studying 200 अशीश यह 200 वर्ट में आ जाएगा 250 वर्ट में आ जाएगा all right don't worry okay चले ठीक थेंक यू थेंक यू बाई